जुमेर्ट कश्मीर पाउर इंजिनियर्ज और एंप्लोईज कोडिनेशन कम्यूटी की वसादत से हमने पूरे जुमेर्ट कश्मीर युनियन टेरिटरी में एक प्रोटेस्ट डिमोनस्ट्रेशन और्गनाईज किया था जिसका मेन मकसद सेंट्रल गौर्रमेंट का इरादा है इसके क्लाफ अपनी आवाज उठानी है आपको पता ही होगा गौर्रमेंट आफ इंडिया उन्होंने एलेक्स्री एमेंडमेंट बिल जो के सेंट्रल गौर्रमेंट का लौ है जिससे डिफाइन होता है कि पावर कैसे खरीदो फरोगत कैसे उसकी होगी और कैसे वो कंस्यूमोर्स तक पहुँचाया जाएगा गौर्रमेंट ने इस पौर्लिमेंट सेशन में एलेक्स्री आमेंडमेंडमेंड बिल 2021 का एक जो की मेन एलेक्सरी के जो सारे रूल्स है उनको चेंच करना चाहते हैं इस दिश एलेक्सरी आमेंडमेंड बिल ये हमारा की तरफ ले जा रहे हैं गौ़र्मनेंट अफ इंडिया की आज की पॉलिसी है डिस इंवेस्ट्मेंट न प्रिवेट आजएशन और पॉब्लिक सेक्टर्स डिस इंवेस्ट्मेंट पॉबर सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो अंडर Constitution. It is a concurrent issue. जिसमें State Government, State Administration, UT Administration और Central Government को पहले जो कि सारे stakeholders है, stakeholders है, employees और जो यहां पे consumers है, वो दोनों. सारे stakeholders से पहले इजाज़त लेनी है अगर वो कोई amendment करे इस law में. बट जो हम Central Government की policy है, हम देख रहे हैं कि without consulting any of these stakeholders, ना कि किसी association, किसी employee की association, employee unions को consult किया जा रहा है national level पे, ना ही लोगों को इन general consumers को consult किया जा रहा है and they want to thrust this LX3 amendment bill 2021 on people of India and in particular people of union territory of JNK. हमारी demand है, आज इस press conference की वसादत से हम ये अपील करना चाहते हैं जो की prerequisite है, प्राइटाइजेशन का, एक bidding document होता है, जो bidding होती है contracts allot करने के लिए, जो की government of India ने release किया है, उस standard bidding document को वापस लिया जाए. We are opposing privatization of electricity in all states and union territories of India. In fact, we want government to look upon the factors जहां पे वो हमारे जो government department था, पी डी डी जिसको unbundle करके generation, transmission और distribution में अलग unbundle किया गया. हम ये चाहते हैं कि government उसको rebundle करके, तीनु विंक्स को rebundle करके एक विजित बोर्ड जैसे बाकी states में होता है या एक government department में वापस किया जाए.